नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, भारत की साइड से काफ़ी इंटरेस्टिंग दो न्यूज़ निकलकर सामने आई हैं। भारत अगले साल तक अपनी सेना में दो ऐसे खतरनाक हथियार शामिल करने वाला है जिसका तोड़ किसी के पास नहीं होगा। तो क्या है ये हथियार, आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। भारत की नौसेना की ताकत बढ़ाने के लिए दो प्रीमियम हथियार अगले साल की शुरुआत में सेना में शामिल होने वाले हैं। तो पहले हथियार की बात करें तो ये है K five submarine launch ballistic missile. ये missile लगभग बनकर रेडी हो चुकी है। इस साल के एंड तक इस missile के सभी टेस्ट एंड ट्रायल कंप्लीट हो जाएंगे। अगले साल की शुरुआत में इस घातक missile को भारतीय नौसेना में शामिल कर लिया जाएगा। और यकीन मानिए, जिस टाइम ये missile भारतीय सेना में शामिल होगी तो चाइना की हवाई ख़राब हो जाएगी। एक तरीके से देखा जाए तो इसे हम missile क्वीन भी कह सकते हैं, क्योंकि इस missile की रेंज 5000 किलोमीटर है। इस missile की रेंज के अंडर में पूरा चाइना आता है। ये missile के फोर missile का अपग्रेडेड वर्जन है। के फाइव वर्जन में सिर्फ स्पीड और रेंज को बढ़ाया गया है। इस टाइप की सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक missile बहुत ही कम देशों के पास है, क्योंकि इस missile की टेक्नोलॉजी काफ़ी क्रूशियल होती है। इस टाइप को आसानी से नहीं बनाया जा सकता है। ये missile इसलिए भी भारतीय नौसेना के लिए स्पेशल होगी क्योंकि इस missile को कोई भी डिफेंस सिस्टम जल्दी से पकड़ नहीं पाएगा, क्योंकि ये सबमरीन से लॉन्च होती है और सबमरीन कहीं पर भी जाकर, जहां पर डिफेंस सिस्टम डिप्लॉय नहीं होते हैं, वहीं पर जाकर ये missile अपने टारगेट को हिट करती है। जिस टाइम ये missile फायर होकर निकलेगी उस टाइम ये missile कोहराम मचा देगी दूसरे देश पर। आइए दोस्तों, अब अपने दूसरे हथियार की बात करें तो ये है S four S S B N. ये एक सबमरीन होने वाली है। ये बहुत ही ज़्यादा घातक सबमरीन होगी। आपको इस बात का पता इसी बात से चल जाएगा कि इस सबमरीन में 24 के 15 मिसाइलें लगाई जा सकती हैं। और सोच कर देखिए, ये सबमरीन जिस भी कॉन्फ्लिक्ट में जाएगी उस टाइम ये कैसा नज़रिया दिखाएगी। इस सबमरीन में भर भर कर असला रखा जा सकता है, क्योंकि इस सबमरीन में 120 टॉर्पीडो भी लगाए जा सकते हैं। और इस सबमरीन के भी बहुत जल्द टेस्ट और ट्रायल स्टार्ट होने वाले हैं। अप्रोक्सीमेटली ये सबमरीन भी नेक्स्ट ईयर तक ही सेना में शामिल होगी। माना यह भी जा रहा है कि के फाइव missile के साथ साथ ही ये missile, ये सबमरीन भी, भी सेना में शामिल होगी। और जिस टाइम ये सबमरीन और ये missile साथ साथ चलेंगी उस टाइम सोच कर देखिए, हिंद महासागर हो या साउथ चाइना सी हो, ये अपना डंका सभी क्षेत्र में दिखाएगी। Thanks for watching this video.